कि एक तो बताया गया था कि आपको भी कॉंस्टेंट क्या होता है कि कॉंस्टेंट क्या होता है और एक बताया वैरेबिल का मत्नब होता है जिसकी वैलू प्लेस्ट टू प्लेस्ट चेंज होती रहे उसको हम वैरेबिल कहते हैं इसके बाद बताया गया अब टर्म्स क्या होते हैं terms का मतलब जितने terms में हो जैसे मालिया 3x plus 2y है ति जो plus का sign या minus का sign जो है वो term को divide करता है यानि ये term तब तक एक रहेगा जब तक कि कोई plus माइनस का sign नहीं आएगा तो ये first term ये second term फिर minus आगया है third term जिसमें 3 terms है ठीक है इसके बाद बताये क्या zero term होंगे तो लिखोगे क्या बई कहा गया zero students sit in the class ठीक अग टीचर गया पढ़ाने के लिए तो का पढ़ाएगा वो पढ़ा सकता है उसे बई पढ़ा तो सकता है ना वो क्या पढ़ाएगा वीडियो बनाएगा क्या दिक्कत है इसके बाद terms के अधार पे इसमें बताएगा चाहा एक तो था constant एक होता है coefficient जैसे मैं two, three, four लेता हूँ तो constant है लेकिन two अगर x के साथ आ जाता है तो इसके बीच पे sign हमने बताया multiply का होता है तो ये coefficient कहलाते है बताद two यहाँ पर है coefficient coefficient of x और x भी coefficient है x जो है वो है coefficient of of two यह two का coefficient है लेकिन यह constant है इसको हम numerical coefficient कहते हैं यह numerical coefficient है और यह आपका literal coefficients है literal coefficient है तो यह literal coefficient और numerical coefficient अब जुरा समझेगा इसके बाद हमने बताया कि यह constant हो गया यह variable हो गया यह terms हो गया यह coefficient हो गया इसके बाद बताया कि भाई like terms और unlike terms तो like terms बताया गया जिसके literal coefficient सेम हो like terms का मतलब होता है having the same literal coefficients तो यह बताया गया like terms algebra के हम बात कर रहा है उसमें तो having same literal coefficients जैसे मैं आप तो literal coefficients आपके variable होते हैं जो x, y, z के term में आते हैं lateral coefficients यह जो variable होते हैं उन्हें तो कहते हैं हो गया आपका like terms जैसे हम कहें 2x और हम कहें 3x तो constant तो change हो सकते हैं लेकिन lateral coefficient सेम होने चाहिए इसमें जरूरी है constant अलग-अलग हो सकते हैं अलग भी हो सकते हैं या हम जैसे कहें 3x square y and 4x square y तो यह आपके या minus 4x square y यह आपके होते हैं like terms और दूसरे हैं ना like terms हिंदी में ना, ना माने नहीं जो like terms ना हो, वो ना like terms ऐसा न लिखिएगा unlike terms unlike terms जिसमें literal coefficients या variable term जो है वो same न हो जैसे हमने कहा 3x square y और दूसरा कर दिया हमने minus 4xy square तो change हो गया same, बिल्कुल डिटो same होना चाहिए तो यह unlike terms बताया गया इसके बाद हमने कहा था भी number of terms के base पर हमने कुछ नाम बताये थे कि monomial एक term हो तो अगर मालिया एक तो बताये था हमने monomial binomial और trinomial अब fournamial, fivenamial नाम नहीं दिया जता है यह तीन तक ही ठीक है monomial अपने कहा था जिसमें one term हूँ term को decide कौन करता है plus minus जैसे मैं 3x लिख दूँ या 4y लिख दूँ या x square y लिख दूँ यह one term होंगे, कौमा लगा है बीच में, ध्यान रखिएगा तो यह आपके monomial है binomial जिसमें दो term हो दो term होने का मतलब होता है कि plus या minus में से एक ही sign होगा उसमे अभी तो term को decide करेगा वो यह मतलब हम कहें x square y plus 7y square तो ऐसा नहीं यह दोनो like terms ही हो यह unlike हो, कुछ भी लिखा हो भाई like होंगे तो वो plus minus हो जाएंगे न कि दो term हो गए जिसमें तीन term हो 7x square y plus 8x plus 9 तीन term है तो trinomial और तीन से ज़्यादा है तो उनके नाम में हम आते हैं polynomial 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 का मतलब यह नहीं कि तीन से ज़्यादा होंगे तभी उसका नाम polynomial होगा लेकिन इनका अपना अगर एक term है तो वही polynomial का एक nickname होगा है monomial मतलब यह भी polynomial है यह भी polynomial है यह भी polynomial है लेकिन चुकि उसका एक और nickname है कि वो जो है एक term होगा तो उसी polynomial का नाम दे दिया गया monomial उसी को दे दिया गया जिनने हम कल discuss कर चुके थे, आज हम बात करने जा रहे हैं algebraic operations की, वहाँ से start करेंगे, यह basic है, जो कि हम इसके पहले बता चुके हैं, जैसे tv कारेक्टर में नहीं होता है, पिछले episode में आपने देखा, यही है, पिछले episode में आपने देखा, तो जल्दी से बता दिया जाता था, देखे, algebraic operations, operations, सवधान, नए नए नाम हैं, और थोड़ा सा technical words हैं, ध्यान से सुनजिएगा, देखे, main आपके जो mathematical operation हैं, वो चार है, plus, minus, multiply and divide, ठीक है, कुछ लोग कहते हैं, वो कहते हैं, प्लस माइनस एक ही चीज़ होती है, कैसे एक चीज़ होती है, वो कहते हैं कि आप कह रहे हों कि 2 में से 3 माइनस कर रहे हैं, और हम कह रहे हैं, तो प्लस माइनस एक तरीके से एक ही प्रकार का operation है, लेकिन उसका नाम अलग अलग दे दिया गया है, जैसे multiply divide को हम same operation कहेंगे, आप कहेंगे विट 2 में से 3 का divide हो रहा हैं, और हम कहेंगे विट 2 में से 1 by 3 का multiply हो रहा है, तो बात तो same लिखी है, आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो बराबर होगा, आप ऐसे लिखो या ऐसे लिखो बराबर होगा, लेकिन हम फिलाहाल multiply और divide अलग अलग operation मानके चलेंगे, जो rules प्लस माइनस multiply divide में arithmetic फालो करती है, जैसे 1 प्लस 2 करेंगे, वही यहाँ भी फालो करता है, लेकिन शर्त एक है, कि यहाँ पर like terms ही add होते हैं, ठीक है, multiply हो जाते हैं, लेकि like terms add और subtract होते हैं, ठीक है, अब ज़रा समझेगा, mathematical operation में कुछ नाम आएंगे, साउधान, सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं, operation में addition की, देखे, addition आप जानते हैं, जैसे दो number को add करना, बहुत चोटे class से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, 2 प्लस 2 is equal to 4, अब यह बताने की ज़रूत नहीं है, होता है, ठीक है, हमको चोटे, बहुत चोटे से मालुम होता है, कि अगर ममी ने दो लड़ू दिये हैं भीया को, और हमको एक दियान जानते हैं, उसको दो दिये हैं, one में से one प्लस कर दिया हूँ है, वह अलग की बात, वह हमको पहचान है उसकी, तो simple है, कि जैसे हम arithmetic में प्लस करते हैं, वैसे यहां भी अगर x और 5 को प्लस करना है, तो हम कहेंगे x प्लस 5, अब यह additions कुछ rules का follow करते हैं, मतब यह rules of additions, यह laws of additions कह सकते हैं, rules of additions, addition, यह addition scientist नहीं है, दूसरे वाले addition है, वो EDI होते थे, सुना होगा नाम scientist का, नाम तो सुना ही होगा, देखे, जा हो गया, जो आप पहला देखे, addition जो property को follow करता है, addition में अगर हम algebra की बात ना करें, अगर हम arithmetic की बात करें, तो आप जानते हैं कि 2 प्लस 3 करें, या 3 प्लस 2 करें, value will be the same, इस rule को हम क्या कहते हैं, हमने बताया है, हमने बताया है, जब आपको arithmetic बताई गई थी, तो वहाँ rule स्थ बताई गया थे number system, याद है, पहली property है, committative property, of addition, addition की committative property, मतलब, अगर, दो algebraic expression, मैं algebra की बात कर रहा हूँ, तो algebraic expression ही लिखूंगा, ABCD, अगर दो algebraic expression मालिया 3X प्लस 2Y है, और आप 2Y प्लस 3X कर दीजे, तो value सेम होती है, तो अगर इस rule को कोई follow करता है, तो इस property को कहा जाता है, committative property, ठीक है, कुछ लोग थोड़ा standard बोलते हैं, तो वो कहेंगे कि algebraic addition, या addition follows the rules of committative, या addition commute, word यूज़ करता थे, commute, commute means follow the committative property, इनके rules भाई याद रखिएगा, समझे, इनके rules के नाम याद रखिएगा, हमने आपको उसमें, arithmetic में पढ़ाया है इस चीज़ को, वो आप भूल गए, दूसरी property यहाँ पर है, आपके basic के हिसाफ दो तिन बताई जा रही है, अब जोड़ा समझेगा, अगर मैं, x में से y प्लस करूं, और प्लस कर दूं पहले, और उसके बाद, उसमें z प्लस करूं, या, x में से, पहले y प्लस z करूं, फिर x करूं, तो result will be the different or same, same, तो यह सेम होते हैं, क्योंकि हम जानते हैं, हम पहले bracket solve करते हैं, ठीक है, तो इसको कह, इस property का नाम क्या है, associative property, बूल गए ना, याद करने याद रखिये, आप पूछे कहीं पलट के देख रहे हो, कहीं लिखा होगा, इसको कहते हैं, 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 addition की बात करें ऐसा number जिसको किसी में add करने पर वो उसकी value को change न करें वो कौन है zero तो zero यहाँ पर addition के case में identity element है मतलब जो अगर मैं a में से zero plus कर दूँ तब भी a होगा या zero में से a plus कर दूँ तब भी a होगा तो zero इतना सज्जन है इतना noble person है noble number है बिचारा कि वो किसी को change नहीं करता है और add भी हो जाता है तो zero is called identity element identity element किस case में in addition addition के case में identity है हाँ suppression में भी होता है वो तो बात की बात है लेकिन multiply में identity नहीं multiply में बड़ा खतरनाक है बहुत बड़ा number आकर के इसके सामने तुर्म खानी दिखाने कोसिज करें hero बने कोसिज करें ये फट से जी अपने आप से multiply करके कहता तुम भी हो गए जीज़ो जा बीटा तो वह वहां खतरनाक है तो ये हो गया आपका identity element अब जड़ा एक note से मलीजेगा क्योंकि इसका मतलब क्या होता है दोनों number सापस में add हो रहे हैं और इसमें दोनों के बीच में sign कौन सा लगा हुआ है हाँ तो ये दोनों equal नहीं होते हैं ध्यान रखेगा अब कहेंगे इतनी छोटी बात है क्या बता रहे हैं ये छोटी बात है लेकिन अभी आप भी छोटे है ना इसलिए छोटी बात है तो ये पहला लिखे ये subtraction भी जैसे कि हमारा arithmetic जैसे rules को follow करती है उनी rules को ये भी follow करता है ठीक है अच्छा अगर मैं कहूं x minus y तो मैं इसको पढ़ूंगे क्या बढ़ने को तो x minus y पढ़ेंगे हम लेकिन अगर इसको language में पढ़ेंगे तो आप कहेंगे y is subtracted from x y x में subtract किया गया तो x में किया गया तो x बड़ा होगा ठीक है तो इसको अगर language में पढ़ेंगे तो हम कहेंगे y is subtracted from x ठीक है ऐसा हम बोलेंगे जैसे आपसे कुछ मैं ठेवरी बेस में लिख रहा हूँ कुछ ठेवरी में जैसे मैं लिख रहा हूँ कि the sum of A and 2C मैं आपसे कहा जाए the sum of A and 2C तो इसको mathematically यह तो ठेवरी लिख दी गई इसको mathematically आप कैसे लिखेंगे sum of A and A and and का sign है वो A है वो नहीं है भाई यह की तो टांग दिखनी रही है वो टांग निकली है नीचे चोन टाइप की A and 2C को sum का मतलब क्या होता है तो sum में से बड़ा होने से क्या फर्क पड़ता है भाई sum में बड़ा चुटा कोई मतलब नहीं है यह तो दुनिया है कौन बड़ा है कौन चुटा है वह बेटा पुरी महत्मा लोग बोलते हैं ऐसा इसमें नहीं लगेगा देखो इसको लिखेंगे कैसे इसको लिखेंगे A plus 2C ठीक है जैसे मैं आपसे कहूँ कि 11 more than 11 more than a number B 11 more than a number B ऐसा आपने बोला 11 more than a number B तो आप इसको पढ़के कैसे mathematically आप लिखेंगे नहीं एक नमबर B से 11 बढ़ा है ऐसा बोला नहीं नहीं 11 more than a number B ऐसा बोला नहीं तो इसका हमताब जिस नमबर के बारे में हम बात कर रहे हैं वो B से 11 बढ़ा है तो इस प्रकार के statement आएंगे जिनको ऐसे statement लिखेंगे जिनको कि आपको mathematically फॉर्मिशन करना पड़ेगा क्योंको इस प्रकार के फॉर्मिशन से तो एड़ नहीं कर सकते आपको mathematically लिखना पड़ेगा ना जैसे ये कहें कि profit of rupees 10 increased by P profit of rupees 10 is increased by P मतलब rupees 10 का कोई profit हो रहा है आपको हमने का उसको भाई तोड़ा P increase करो तो आपने कितना बढ़ा दिया तो आपने 10 में से P प्लस कर दिया या P में से 10 प्लस कर दिया ठीक है तो समझ में आ गया ठीक है जैसे हमने अगला एक और statement है मैं लिख रहा हूँ इंक्रिमेंट उफ x अड़े तो द अड़े तो द अड़े ऍसब्सम पूर्ण सेली एम अगले अगले टिया द बोनस न अगले इंक्रिमेंट प्लस आपको of x added to the sum of salary m and bonus n क्या लिखेंगे इसको आप पहले हम एक साथ नहीं करेंगे पहले हम क्या करेंगे कि salary और bonus को add कर दिया और ये बंद कर दिया bracket में आप addition दो दो करोगे ना एक साथ तो सब को plus नहीं करोगे और बाद ने उसमें increment को plus कर दोगे ठीक है अब आप कहेंगे bracket ना लिखें तो कोई फर्क नहीं पड़ता है कोई बात नहीं आप कर सकते हैं इसको तो पहंचानना पड़ेगा क्या बोल रहा है कहा गया है थ्री ए सब्ट्रेक्टेट फ्राम फोर वाई थ्री ए मैं पहला है अब देखें अब देखें हैं है फोर फोर वाई है अब जड़ा इंग्लिस समझेगा थ्री ए इस सब्ट्रेक्टेट फ्राम अगर मैं कहूं कि टू इस सब्ट्रेक्टेट फ्राम फोर तो किसमें से किसको मैनस करना है प्राम फोर वाई क्या बोला था अच्छा यह बोला था तो सही बोला था फोर वाई माइनस थ्री ए तो देखना यह पड़ेगा कि किसको सब्ट्रेक्ट करना है किसमें से करना है सब्ट्रेक्ट बोले तो उससे काटके उसको निकाल दीजिए ठीक है तो यह स्टेट्मेंट पहचानना पड़ेगा कि आप से कहे क्या रहा है जैसे आप से कहा D less than 12 D less than 12 क्या लिखेंगे इसको नहीं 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 आप नहीं किया गया है आपको लिखना है आपको X decreased by 103 X decreased by 103 तो आप कैसे statement इसका बनाएंगे X decreased by 103 X decrease कर दिया गया 103 X decrease कर दिया गया ठीक है X उससे एक मतलब थोड़ी होता कि जो यह लिखा पहले लिखा जाएगा तुम यह देख रहे हो क्या इसको पहले लिखना है यहाँ देखो क्या बोला गया है उन्होंने कहा X को decrease करिए कितना करिए 103 यह न लिखिये कि पहले बाद वाले में पहले वाले को माइनस करिए तुम यही कर रहे हो ना ने ने वो तो नहीं ऐसा नहीं है X माइनस decrease हो रही वर थोड़ी भी लिखा जाएगा उसमें वो तो निकाली जा रही लिखा जाएगा तुम यह आपका basic concept है लिखने का कि how you formulate the subtraction if the statement is given like this तुम नोट करिए इसको subtraction को एक तरीके से addition का ही part माना जाता है उसी प्रकार से division को multiplication का ही एक रूप माना जाता है अब यह अबने बताया था कि X upon Y मतलब X into 1 upon Y तो अब बात करते हैं multiplication multiplication का दूसरा नाम क्या है mathematical product मतलब product का वैसे मतलब तो दूसरा भी होता है कि आपने कोई एक चीज़ दो चीज़े मिलाई और उसे एक नया product बन गया तो उसकी कई English हो सकती है लेकिन mathematics में product का मतलब होता है multiplication ठीक है देखें पहले तो कुछ example समझें अगर आप से मैं कहूं कि 3, 3, 3, 3, 3 आप 4 times add करिए तो आप चाहें तो 3 को 4 से multiply कर दें बात वही होगी मतलब इसको कहा जाएगा 4 times of 3 ये 4 times 3 लिखे है ना 3 कितने times लिखे है 4 times इसको 4 times आप 3 भी बोल सकते है 4 into 3 बोल सकते है 3 into 4 बोल सकते हैं ठीक है बोलने का तरीका हो गया जिसी प्रकार से दूसरी बात हम कह सकते हैं कि मैं x plus x plus x plus x करूं तो आप पहेंगे 4 times of x तो 4 times of x में आप केवल 4 x करने यहाँ पर multiply का sign लगाना जरूरी है क्योंकि नमबर में एक लफड़ा होता है ना नमबर में अगर आप 3 into 4 करें तो आपके लेबिल पर यह decimal पढ़ा जाएगा बड़े classes जो चल जाता है 3 into 4 कर देते हैं माल लेते हैं यह multiply लिखा है लेकिन आपके लेबिल पर यह decimal पढ़ेंगे इसलिए आपके लेबिल पर यह नहीं लिखेंगे लेकिन चुकि यह जो 4 x लिखा हुआ है तो यह 4 is the coefficient of x numerical coefficient and x is a literal coefficient of 4 और इनके बीच में sign कैसा है इनके दोनों के बीच में sign कौन सा कहलाता है multiply का sign होता है तो आपको यहाँ multiply sign लगाने की ज़रूतने चाहो तो ऐसे लगा दू लेकिन अगर आप लगाना इसलिए जरूरी है कि छोटे classes में student इसको decimal पढ़ जाते हैं इसलिए हम लगाना वह जरूरी समझते हैं ठीक है अच्छा प्रोडक्ट को ऐसे भी लिखा जा सकता है यह ध्यान रखिएगा अब इसके कुछ properties होती हैं प्रोड़क्ट की मल्टिप्लिकेशन की कुछ properties होती है सबसे पहली property जैसे जो number system होता है जो वो rule फालू करते हैं लगबग वही है rule फालू करते हैं पहली property यह है commutative property अब आवाद रिकार्ड हो रही है आपके वीडियो वन रहे है जल्दी बतात वार कि एक दो पड़ा रहे हैं वीडियो रिकार्ड हो रहा पुरा यूट्योब में आपकी आवाद चली जाएगी कुछ आवाज आ रही थी इसलिए मैंने बता चुके property of multiplication देखिए कॉमिटेटिव प्रपरटी आफ एडिशन भी हम बता चुके उसी प्रकार से multiplication में अगर x y करें हम x y तो ये इनके भी चुछ साइन काउंसा है x into y पढ़ेंगे न और y into x करें तो कोई फर्क नहीं पढ़ता है आप dot लगा भी सकते हैं नहीं लगाएं कोई दिक्कत नहीं अगर dot आप लगा भी दे तब भी ठीक है नहीं लगाते तब भी ठीक है अच्छा दूसरी property associative property देखो केवल आप कॉमिटेटिव प्रपरटी लिखते हैं चलेगा चुकि मल्टिप्लिकेशन के बारे में बात आप करी रहे हैं चीक है मतब associative property आफ वाट आफ मल्टिप्लिकेशन ठीक है तो अगला है associative property associative property अफ मल्टिप्लिकेशन लिखे दे रहे हैं confused नहूं आप देखे अगर मैं x इंटू y करता हूँ और ब्रैकेट बंद करता हूँ मतलब कैसे मतलब बैकेट बंद करता हूँ उसका क्या मतलब होता है मतलब पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करेंगे और बाद में इंटू z करता हूँ या x इंटू y इंटू z करता हूँ मतलब पहले मैं x इंटू y करूँ फिर z से मल्टिप्लाई करूँ या पहले y इंटू z करूँ फिर x से मल्टिप्लाई करूँ result will be the same तो यह आपकी property होती है associative property of multiplication अगली property है अब जड़ा यहाँ पर एक नई property आती है पहले सबदने की कोशिश करें यहाँ पर अगर मैं 2 इंटू bracket में 3 प्लस 4 कर दूँ देखें यहाँ एक तो तरीका यह है कि इनको add हम कर दे और जो result है उसको 2 में multiply कर दे मतलब यह इंटू है वैसे भी आप जानते है bracket के बाहर कोई number है तो multiply होता है तो यह हम 2 इंटू 7 यानि कि 14 लिख सकते हैं लेकिन हम bracket कैसे खोलते हैं देखें पहले 2 का इंटू किसे होगा 3 से तो यह आएगा 2 इंटू 3 फिर sign लगेगा प्लस फिर 2 इंटू 4 तो 3 तू जा 6 4 तू जा 8 14 आएगा यह property कलाती है distributive property half multiplication अनि multiplication इस प्रिकार से bracket के अंदर distribute हो जाता है तो इसको कहते हैं distributive property distributive property किसका distributive half multiplication half multi multiplication जरा समझेगा अब यह और word इसमें आएगा भी हम लिख नहीं रहे देखें यही चीज जैसे यह आपने बताया यही चीज आप अगर 2 इंटू 3 माइनस 4 करिएगा तो यही चीज वहाँ भी आएगी यह dot यह dot multiply का है it is not decimal तो यह होता है distributive property of multiplication टेकिन वह addition में है इसलिए over addition लिखा जाता है over addition मतलब अगर x in bracket y plus z आप करें तो bracket कैसे खुलता है जरा देखें चूंकि algebra में यह bracket खोलना और multiply करना बहुत आगे दिक्कत करता है अगर basic गरबढ़ा है किसी का तो algebra जो है उसकी खोपड़ी साफ कर देती है ऐसे कर देती है पहले x का multiply किसे होगा y से तो हम लिखेंगे x y लिख दिया फिर रास्तिम कौन मिलेगा plus फिर x जाएगा z के साथ यह x z हो गया ठीक है यह हो गया distributive property of multiplication over addition अब आता है identity element identity element या identity rule जो भी आपके है दोनों लिख दिजिएगा identity element और identity rule के नोट के लिए यह नंबर कौन से चलेगा फिफ्थ आइडेंटिटी element और identity rule जो भी आप कहें मतलब rule is हाँ हाँ one होगा one is the identity element in the case of multiplication क्योंकि वो बिचारा इतना सीधा होता है कि किसी number से multiply करने पर चेज नहीं करता है वो ले जाओ कोई बात नहीं बड़ा सीधा होता है हाँ वो ऐसे होता है zero into x one into x करेंगे तो यह x हो जाएगा यह identity rule होता है है यह one को हम देखे one का जो नाम है ना one को कहते हैं multiplicative identity multiplicative identity जीरो क्या था additive identity जीरो जो था आपका वो था additive identity additive identity समझ में आ गया एक जबर्दस्ती का rule ही rule भी कह सकते हैं एक जीरो प्रपर्पर्टी की होती है जीरो प्रपर्पर्टी जीरो का नेचर multiplication के case में बड़ा क्रुएल है वन जितना सीधा है जीरो उतना ही टेड़ा है वन कहता किसी से multiply गरो मैं किसी को change नहीं करता मैं बड़ा सीधा हूं जीरो क्या कहता है कि बहुत तुम चितने ही बड़े हो अगर मैं multiply में आ गया ना चाहे इधर से आउं चाहे इधर से आउं तुमको ऐसे बना दूंगा जैसा मैं हूं जीरो multiply by यानी नमबर आइधर इस साइड और इस साइड रिजल्ट विल बी जीरो अब आप कहेंगे इस से क्या फरक पड़ता है वह इस साइड हो या इस साइड हो यह अलजब्रा है आगे क्लास में आप चाहेंगे तो यह दोनों अलग अलग रूल्स कहलाते है इसमें आप तो अभी आप अलजब्रा पड़ रहे हैं आगे चलके यह higher algebra आएगी आगे चलके modern algebra आएगी तो यह सब रूल्स अलग अलग हो जाएगे नोट करिए इसको अब division जो है हर यह rule जो आपका multiplication follow कर रहा था यह division follow नहीं करता तो division में लिखते कैसे हैं x divided by y बस x upon y यह division होता है ठी आपके सभी multiplication वाले होते हैं भाई आप अगर ध्यान से देखें मैं को आपको याद हो अगर जब number में आप divide करते थे तो divide का sign हटता कैसे था इसको वन इसके अपान में बन है तो वहां रूक दाया गया थे x को multiply sign करके इसको पलर देते थे याद है ऐसा पढ़ाए नहीं पढ़ा है अपने आपको एक एक बार्ड मास पढ़ाया गया था उसमें बताया भी था जो division होता है जैसे 2 divided by 3 है अब हर जगे तो 2 ऐसे तो लिखेंगे नहीं हम एक तो ऐसे लिखेंगे तो पूरा पूरा divide नहीं होगा decimal में हम ले आएंगे तो वहाँ रूल में होता है कि 3 के अपन में 1 है आप इस sign को multiply बदल दीजिए ये पलड दीजिए वे लो तो मैं 2 अब मतलब वैसे थे 2 अपन 3 लिखा हुआ है तो अगर मैं कहूँ 2 divided by 3 या 2 multiplied by 1 by 3 तो ये लगभग लगभग वन रूल्स को फालू करता है जो multiply रूल फालू करते हैं लेकि सब नहीं करता है फालू मतलब आप अगर आप कभी पहला रूल क्या था कि अगर मैं A upon B और B upon A करता हूँ तो ये इक्वल नहीं होते ना तो इसलिए इसके ruling नहीं लिखी गई है जैसे इसको 0 से divide नहीं कर सकती कोई भी नंबर अगर 0 से divide हो जाएगा तो आप कभी डिवाइड ही नहीं कर पाएंगे कर लिजे divide A को 0 से divide करो 0 बंजा 0 A 0 बंजा 0 A 0 बंजा 0 A पता चला बढ़े होते चले आ रहे हैं पूरा उम्र निकल गई यह डिवाइड ही नहीं हुआ तो कितना बड़ा नंबर आएगा बहुत भेंकर इसको हम कहते हैं infinite क्या कहते हैं infinity infinite मतलब जिसकी वैलू हम find नहीं कर सकते infinite बहुत बड़ी value होगी ठीक है तो यह डिवाइड करूल है डिवाइड करने करूल है अब कुछ expression है हम बोलते जा रहे हैं आप इसको लिखेगा कैसे लिखा जाएगा तो यह आपके चार operations है algebra की मतलब यह mathematics की operations है यह algebra में भी लगते है अर्थमेटिक में भी लगते है जैसे algebra में दो number x और y है तो multiply के sign ना भी लगाओ तो multiply माना जाता है जैसे मैं कहूँ the sum of 5 and number x sum of 5 and x 5 plus x लिखेंगे 3 times a number y जैसे आप से कहा जाए 3 times a number y कैसे लिखेंगे times का मतलब उतने गुना उतने times हो गया तो multiply तो यह क्या लिखा है यह 3 while लिखा हुआ है जैसे आप से कहा जाए 8 more than the product of 2x and m 8 more than the product of 2x and m बताईए एंड का sign होता ना ऐसे बनता यह बताईए कैसे लिखेंगे लिखेंगे इसको कि अब है कि अब है कि वह समझेगा जितना संद मैंसों लिखेंगे फिर तो हम ही हैं आप से कहा गया कि product of 2x and m जो आया उससे 8 अधिक यह तो आप से कहा गया है अरे नहीं भाई देख लो तो 2x into m into के लिए बीच में multiply का sign लगाना जरूरी नहीं है क्योंकि algebraic expression में वह into होते हैं और उससे 8 more तो बोले तो plus 8 आगे लिखे 25 times n added to 23 इसको mathematically कैसे लिखा जाएगा समाज के लिखेगा ऐसे नवताईएगा times का मतलब हाँ 25 गुना multiply या 23 plus 25 n मैं बात बराबर है लेकिन पहले 23 लिखें या बात 23 लिखें मतलब कहा क्या ग्या है आपसे कहा ग्या है कि आप से कहा ग्या है कि ट्वuration की हाट किया ग्या 25 times of n आपसे कहा गया कि 23 में add किया गया 25 times of n यह आपसे कहा गया आप ने ब्रैकेट लगान कि जो तनी है उसमें क्या दो ही term तो है ब्रैकेट तब होता है जब दो से अधिक term होते है आपसे आपने क्या गया कि 25 times of n में से 23 add किया गया दोनों बाते बरावर हैं दोनों value अलग अलग नहीं है लेकिन दोनों में यह है यहाँ पर यह hero है 23 कहेगा तुम मुझमें add किये गयो बैसाब और यहाँ पर 23 23 को यह कहेगा आप मुझमें add किये गये हैं बहुत बड़े hero बन रहे हो तो इसमें यह hero है इसमें यह hero है दोनों बाते कही अलग अलग गई है लिखने कोई दिक्कत नहीं है ठीक है